नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आपका स्वागत है। आज आप सभी के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ यिप्पी मसाला नूडल्स। खाने में मज़ेदार लगती है, बच्चों से लेकर बड़ों तक को ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो गैस को ऑन कर दिया है, कढ़ाई रखेंगे और इसमें डालेंगे एक गिलास पानी। अब यहाँ पर मैंने लिए हैं यिप्पी मसाला नूडल्स। ये मैंने दो पैकेट लिए हैं, दस रुपये वाले, मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे। इसे हम इस तरह से काटेंगे और ये मैगी हम कढ़ाई में डाल देंगे। तो ये मैंने एक पैकेट डाल दिया है। इसी तरह से हम दूसरा पैकेट भी काट लेंगे और इसे भी हम डाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों पैकेट डाल दिए हैं। अब इसके अंदर ये दो मसाला निकलते हैं, एक पैकेट में एक मसाला होता है, तो इसे भी हम खोलकर इस तरह से डाल देंगे। इसी तरह से हम दूसरा भी डाल देंगे। डालने के बाद थोड़ा सा इस तरह से मिलाएंगे और इसे हमें तेज़ आंच पर ही इसका थोड़ा सा पानी सूखने तक हमें इसे पकाना है। हल्का सा इसका पानी रह जाए तब तक इसे हमें पकाना है, पूरा इसे सुखाना नहीं है पानी को। तो देखिए इसे हमने पका लिया है करीब दो से तीन मिनट और इस तरह से इसका पानी हो चुका है। इस स्टेज पर हम अब गैस को बंद कर लेंगे, पानी पूरा नहीं सुखाना है। अब दूसरी कढ़ाई में हम डालेंगे दो चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच जीरा। तो आप देख सकते हैं जीरा चटक चुका है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक प्याज। मैंने मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, इसे मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है। इसी तरह से इसमें मैं डालूंगी दो हरी मिर्च, जिसे मैंने टुकड़ों में काट लिया है। दोनों डालने के बाद अच्छे से इसे मिलाएंगे और प्याज को हमें लाल नहीं करना है, हल्का सा इसे भूनना है। एक मिनट तक इसी तरह से भून ले। एक मिनट के बाद आप देखेंगे कि प्याज अच्छे से थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है। इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए थे, जिसे मैंने मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लिया है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे इस तरह से। टमाटर अभी काफ़ी हार्ड है, इसे हमें सॉफ्ट होने तक पकाना है, तो इसे हम ढक कर पकाएंगे। तो यहाँ पर इसे ढक ले और इसे दो से तीन मिनट तक पका ले धीमी आंच पर। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं जो हमारे टमाटर है काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं। अब ये करछी की मदद से इस तरह से दबाएंगे तो ये अच्छे से मैश हो जाएंगे। तो दो से तीन मिनट तक मध्यम आंच पर इसे आप पकाएंगे ढककर, तो ये इस तरह से हो जाएगा। अब इसके अंदर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, इसी के साथ आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से इसे हम मिलाएंगे। मसाले भी ज़्यादा यूज़ नहीं होते हैं और खाने में भी ये बहुत ही मज़ेदार लगती है। बच्चों को तो ये स्पेशली पसंद आएगी, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छे से मिला लिया है। अब जो हमने मैगी तैयार करके रखी थी वो इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है। डालने के बाद इसे हम अच्छे से सबसे पहले मिलाएंगे। मिलाने के बाद इसे हमें एक मिनट तक इसी तरह से पकाना है।
ये मैगी को हमने ऑलरेडी पकाया है तो इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, एक मिनट तक काफ़ी है। अच्छे से मिला लिया है। एक मिनट के बाद इसके अंदर हम डालेंगे हरा धनिया। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही हेल्दी। अच्छे से इसे हम मिक्स कर देंगे फिर से। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो लीजिए, तैयार है सुपर टेस्टी यिप्पी मसाला नूडल्स। एकदम झटपट से बनने वाली ये नूडल्स है। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे हम इस तरह से प्लेट में सर्व कर लेंगे। सच बता रही हूँ, ऐसे आप सर्व करके बच्चों को देंगे अपने तो वो खुश खुश हो जाएंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जितनी ये दिखने में मज़ेदार है उससे ज़्यादा ये खाने में मज़ेदार है। तो बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.